सब्सक्राइब कीजिए ब्यूटी सिग्रेट हिंदी यूटीब चैनल को और साथ ही में दियेगे बैल आइकन को भी दबाईए और पाईए सेहत और खुबसूरती से रिलेटिड यूस्पूल वीडियोस हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे यूटीब चैनल ब्यूटी सिग्रेट सिंदी में मैं आपकी दोस्त नैना गुपता कैसे हैं आप सभी मेकप को शुरू करने से पहले हमें अपनी तुचा को मेकप के लिए तयार करना बहुत जरूरी है अगर आप मेकप से पहले तुचा को सही तरीके से तयार नहीं करेंगे तो इससे दूसरी समस्या भी हो सकती है अगर हमने तुचा को सही तरीके से तयार नहीं किया है तो ड्राइ स्किन में मेकप के बाद फ्लैक्स और ओली स्किन में मेकप के बाद बहुत ज़ादा ओल दिखाई देता है तो मेकप से पहले अपने चेहरे पर क्या करना चाहिए इससे जानने के लिए आप हमारी इस लाइकन पर भी क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारे चैनल की कोई भी निव वीडियो की अपडेट मिस्ता हो तो चलिए जान लेते हैं कि हमें कैसे अपनी तुचा को मेकप के लिए तयार करना है सबसे पहले आप अपनी स्किन को अच्छे से क्लीजर से क्लीन कर लीजिए और इस लगागी है इस टॉनर के लिए आप एक बाॉल ले और उसमें एक चमच ऐलोवीरज जेल एक चमच रोजव्टर और गौकनट से कॉकनट ऑईल डाले और फिर आप इसमें चमच लामन जूस आखिर में एक चुटकी हल्दे को डाले और इनको अच्छे से मिक्स कीजिे औ और पिर आप इसको आइस क्यूब बनाकर भी लगा सकते हैं, आप इसको जिस तरह चाहे लगाएं और फिर दस मिनट तक के लिए लगा रहने दे। 10 मिनट के बाद आप अपनी स्किन पर डारेक्ट मेकप भी कर सकते हैं या फिर अगर आप चाहो तो आप इसको अपनी स्किन पर 10 मिनट तक लगा रहने दें और फिर प्लेन वोटर से वोश कर लें और फिर मेकप करें इससे आपकी स्किन में बहुती बढ़िया ग्लो आएगा और आपकी स्किन सॉफ्ट कोरी भी हो जाएगी और अगर आप अपने चेहरे पर मेकप जैसा ग्लो हमेशा रखना चाहते हैं तो आप रात को फेस वोश करने के बाद इसको लगा कर सो सकते हैं और मॉर्णिंग में आप अपने फेस को वोश कर सकते हैं इसके ही उससे आपकी स्किन सॉफ्ट फेयर होगी और आपके स्किन बहुत अच्छा ग्लो करेगी इसी के साथ दोस्तों मैं उमीद करती हूं कि आपको मेरी यह वीडियो ज़रूर पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए फेस्बुक वर्टस ट्वीटर गूगल प्रस ना भूले थैंक्स फोर वचिंग आवर वीडियो टेक केर और बाई बाई